Hello everyone, एक बार फिर से आप सभी का welcome है आपके अपने इस चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का जो एंट्रेंस हुआ था आप लोगों का, उसके बारे में। इसके जो रिजल्ट है वो आना स्टार्ट हो गए हैं। मैंने सोचा एक वीडियो बना के आपको जो है समझा दिया जाए कि किस तरीके से इसका एडमिशन का प्रोसेस रहता है, आपको कहाँ पे जाके सारी चीज़ें चेक करनी है, आपका जो रिजल्ट है वो आपको कैसे पता चलेगा कि आपका सिलेक्शन हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो सारी चीज़ों पे हम लोग डिस्कस करेंगे, इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपने CUET PG का भी एंट्रेंस दिया है तो आप लोग हमारा टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ भी हम लोग आपकी काउंसलिंग में काफ़ी हेल्प करने वाले हैं। अभी हम लोग जो है बात करते हैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का PG के लिए जो एंट्रेंस हुआ था उसके बारे में। तो यहाँ पे ये जो है इनका एग्जामिनेशन का अलग से एक वेबसाइट है जिस पे आप लोग जब विजिट करोगे तो यहाँ पे एक सेक्शन अलग से जो है आपको दिखाई दे रहा होगा एडमिशन का। यहाँ पे ये एग्जामिनेशन का अलग आपको शो कर रहा है और इधर जो है अलग आपको शो कर रहा है। तो अपने को यहाँ पे केवल एडमिशन वाले पे ज़्यादा फोकस करना है क्योंकि अपने लिए यही अभी फ़िलहाल यूजफुल है। तो यहाँ पे देखिए सेकंड नंबर पे जो है ऊपर आपका काउंसलिंग का पोर्टल है। तो यहाँ पे जब आप लोग करेंगे तो ऑनलाइन आपको काउंसलिंग जो है वो करनी है, ठीक है। तो ये जो इसका पूरा पोर्टल है वो ओपन हो जा रहा है। तो मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि किस तरीके से आपको करना है। तो यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड जो आपके पास होगा, जो आपने लगाया था जब आपने अपना फॉर्म फिल किया था उस समय, ठीक है। तो अभी इस पर नहीं चलना है, अपने को अभी रिजल्ट पे क्लिक करना है, रिजल्ट पे, ओके। तो जब यहाँ पे रिजल्ट पे क्लिक करते हो तो ऊपर देखिए तीन सेक्शन बने हुए हैं, एक स्कूल का है और एक शेड्यूल का है और एक रिजल्ट का है। तो इनको आपको ध्यान में रखना है, मैं बिल्कुल अच्छे से आपको बताने का प्रयास कर रहा हूँ। तो यहाँ पे ये रिजल्ट वाले पे ऑटोमेटिक आ गया है। तो यहाँ पे क्या है देखिए, पहले CUET वाला देखते हैं। तो CUET का अभी फिलहाल आया नहीं है क्योंकि स्कोर कार्ड वगैरह आएगा तब आएगा। PG के लिए तो खैर CUET में ये इंक्लूड नहीं था तो इसको हम लोग नहीं बात करेंगे। अब यहाँ पे क्या फैकल्टी वाइज अलग अलग सेक्शन बने हुए हैं। जैसे कि फैकल्टी ऑफ आर्ट्स की बात करते हैं तो फैकल्टी ऑफ आर्ट्स में इन सभी सब्जेक्ट का जो रिजल्ट है वो आ चुका है। जी हाँ, आप ये जो देख रहे हो इनमें जो है BA का भी शामिल है तो MA का भी। जैसे अगर आपने MA Hindi के लिए आप फिल किया था तो MA Hindi का जो यहाँ पे है आपको मिल जाएगा, ठीक है। MA Hindi पे जब क्लिक करोगे तो ये PDF आपके सामने ओपन हो जाएगी। इसमें रोल नंबर आपको दिख रहा होगा, हमारे भी क्लास के दो स्टूडेंट का यहाँ पे आपको रोल नंबर मिल जाएगा जिनका सिलेक्शन इस लिस्ट में हुआ है। तो अब यहाँ पर ये क्या है, जिनका भी रोल नंबर इसमें शो कर रहा है उनका यहाँ पे जो है एडमिशन हो गया, कंफर्म एडमिशन हो गया। बस उनको ऑनलाइन रिपोर्टिंग पहले करनी है और उसके बाद जो है फिजिकल वेरिफिकेशन भी होगा, मतलब फिजिकल जो रिपोर्टिंग है I mean वो भी आपकी होगी। तो यहाँ से आपको रिजल्ट देखना है, ये आपको क्लियर हुआ, ठीक है। यहाँ से आप रिजल्ट देख लेना आपका जो भी कोर्स, अभी काफ़ी सारे कोर्सेज का नहीं आया है, जैसे कि सोशल साइंस की अगर हम लोग बात करें, यहाँ पे साइंस वाला आ गया, इसके नीचे सोशल साइंस, तो सोशल साइंस में जैसे अभी जो है इकोनॉमिक्स का रिजल्ट आ रखा है, ठीक है, एमए एजुकेशन का आ रखा है। अगर आपने यहाँ पे जैसे पॉलिटिकल साइंस के लिए अप्लाई किया था तो पॉलिटिकल साइंस का भी नहीं आया है, तो आएगा तो यहीं पर आपको शो कर जाएगा, ठीक है, ये आपको क्लियर हुआ। अब देखिए यहाँ पे ये जो सेकंड ऑप्शन है काउंसलिंग जो शेड्यूल का है, इस पे जब आप लोग क्लिक करोगे तो नया इंटरफेस आ जाएगा, दिखेगा बिल्कुल सेम लेकिन ये अलग आ जाएगा। यहाँ जब आप ओपन करोगे, जैसे कि अगर हम लोग फैकल्टी ऑफ आर्ट्स की बात करते हैं तो यहाँ पे केवल बीए वालों का अभी काउंसलिंग का जो आया है बस वही शो कर रहा है, बाकी जो है दूसरों का यहाँ नहीं आया। जैसे कि अगर किसी एक का हम लोग ओपन करते हैं तो यहाँ पे देखिए इनका डेट दिया हुआ है कि 26 जून से लेके 28 जून तक चलेगा। पहले रजिस्ट्रेशन वाले पे जाना है, फिर लॉगिन करना है, और फिर डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, चॉइस लेना है और फिर आपको फाइनल जो है सबमिट करना है, उसके बाद आपकी लिस्ट आ जाएगी। तो इस तरीके से जो है इन सभी कोर्सेज का यहाँ पर दे रखा है, इनकी डेट दे रखी है। देखिए जुलाई तक चलने वाले हैं, 31 जुलाई तक जो है ये चलने वाले हैं। तो इनका पूरा का पूरा प्रोसेस यहाँ पे दिया हुआ है, किस तरीके से वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। ये देखिए पहले ऑनलाइन वगैरह ये होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट चेक करने का टाइम दिया हुआ है, ओके, री सबमिशन का है, मतलब अगर कोई एरर वगैरह आ जाता है या डॉक्यूमेंट में कुछ रिजेक्शन वगैरह होता है, मतलब कुछ प्रॉब्लम होती है तो फिर होता है, फिर आपको अगर आप उनको भेजते हो तो फिर जो है वो कब तक आपका जो है चेक करेंगे, फिर जो है आपको डिस्प्ले होगा, फर्स्ट मेरिट लिस्ट कब तक डिस्प्ले होगी वो भी यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर करना है। तो दो चीज़ें मैंने आपको बताई, एक यहाँ से रिजल्ट चेक करेंगे, यहाँ से शेड्यूल चेक करेंगे, और काउंसलिंग के लिए जो हमने फर्स्ट वाला देखा था, जो फर्स्ट वाला अपना था काउंसलिंग का पोर्टल, उस पर जाके आपको काउंसलिंग के लिए यहाँ पर रजिस्टर करना, मतलब लॉगिन करना है। तो वहाँ से जो है आपको पता चल जाएगा, डॉक्यूमेंट वगैरह आपको अपलोड करने होंगे, आपका जो शेड्यूल आएगा उसके हिसाब से सारा कुछ प्रोसेस रहने वाला है। तो ये था अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के रिगार्डिंग एक अपडेट जो कि मुझे आप सभी को देना था, और ये फाइनल वीडियो है। अब जिस जिस स्टूडेंट का रिजल्ट आता है वो चेक करते रहे और उसी हिसाब से काउंसलिंग का शेड्यूल देखते रहे, और अगर आपको यहाँ एडमिशन लेना है तो आप बिल्कुल काउंसलिंग यहाँ पे करवाइए। सारा का सारा जो प्रोसेस है वो मैंने यहाँ से समझा दिया है। अब फिर भी अगर कोई आपको डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं वहां पर भी आपकी रिप्लाई करने का पूरा कोशिश करूंगा। सो इस वीडियो में गाइस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से शुक्रिया।